Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो जो भी student Atal Bihari Vajpayee medical university के द्वारा जो BSc nursing entrance exam conduct कराए गए थे 2023 बैच के लिए, तो ये देखिए आपका ये प्रोसेस पूरा कंप्लीट हो चुका है। अभी जो आप फर्स्ट राउंड काउंसलिंग जो आपकी ख़त्म हो चुकी है और एडमिशन प्रोसेस भी ख़त्म हो चुका है। तो आज डेट कितनी है? आज डेट टोटल जो आपकी है ये आज सात तारीख है, देख लीजिए सेवन जुलाई आपको है। अब आपका सेकंड राउंड काउंसलिंग की आप लोग वेट कर रहे हैं, सेकंड राउंड काउंसलिंग के वेट कर रहे हैं और ये 10 तारीख से आपकी शुरू हो जाएगी, काउंसलिंग शुरू हो जाएगी। अब इसके बाद काफ़ी स्टूडेंट का ये क्वेश्चन है कि मेरे सर 110 नंबर हैं, 115 नंबर हैं, 120 नंबर हैं, 100 नंबर हैं, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज प्राइवेट कॉलेज मिल जाएंगे कि नहीं? तो ये सब चीज़ें देखिए सीट मैट्रिक्स आ जाएगी तो उसमें हर चीज़ें आपको क्लियर दिखने लगेंगी कि कितने सीट कितनी वैकेंट हैं। तो देखिए प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज तो जिसको भी चाहिए, कोई भी स्टूडेंट हो, कितना भी नंबर हो, पचास हो, चालीस हो, साठ हो, सत्तर हो, सभी को मिल जाएगी। क्यों मिल जाएगी? क्योंकि माप अप राउंड तक जो है ना सीटें काफ़ी बच जाती हैं। जैसे देखिए अभी टोटल अगर प्राइवेट की बात किया जाए कि टोटल प्राइवेट में कितने कॉलेज, टोटल कितने कॉलेज थे और टोटल कितनी सीट थी, तो अगर सीट की बात किया जाए काफ़ी स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो एडमिशन भी नहीं लिए हैं, वो सेकेंड राउंड में ही पार्टिसिपेट करेंगे। तो सेकंड राउंड के बारे में आपको सब चीज़ें पता होना चाहिए। चलिए कुछ चीज़ें आपको सेकंड राउंड से रिलेटेड बताते हैं। सभी स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर सकते हैं माप अप राउंड में, या आप फर्स्ट राउंड में इन्वॉल्व हुए हैं, या सेकंड में या थर्ड में। थर्ड तो ऐसे होगा नहीं, डायरेक्ट माप अप राउंड ही होंगे। तो देखिए एक्सेप्ट एंड अपग्रेड काफ़ी स्टूडेंट ने किए। देखिए जो स्टूडेंट फ्रीज कर लिए हैं उनका तो यहीं पर एकदम फिनिश है, मतलब उनको सेकेंड राउंड से कोई मतलब ही नहीं है। लेकिन जो ऑप्शन सेकेंड चूज किए हैं, अपग्रेड किए हैं या फिर फ्लोट, मतलब वही सेम चीज़ें हैं। अपग्रेड अगर किए हैं तो सेकेंड राउंड काउंसलिंग में आपको रजिस्ट्रेशन कराने के बाद देखिए फर्स्ट फर्स्ट स्टेप क्या था, रजिस्ट्रेशन ही कराना फर्स्ट स्टेप था। सेकंड पे क्या था, और रजिस्ट्रेशन और सिक्योरिटी फीस साथ में जमा हो रहा था, पाँच हज़ार सिक्योरिटी फीस था और आपका पाँच सौ रुपये क्या था, रजिस्ट्रेशन फीस था। और बात करेंगे नेक्स्ट में, नेक्स्ट में आपको कॉलेज को चूज करना था, तो कॉलेज कॉलेज को चूज करने का ऑप्शन इस बार भी मिलेगा। तो जो अपग्रेड किए होंगे स्टूडेंट उनको रजिस्ट्रेशन पाँच सौ रुपये रजिस्ट्रेशन करा लेना है और पाँच हज़ार रुपये तो उन, उन सभी स्टूडेंट को नहीं देना है जो, जो स्टूडेंट अपग्रेड किए हैं। डायरेक्ट कॉलेज चूज कर लेना है। कॉलेज चूज करने के बाद आप देखिए काफ़ी स्टूडेंट ये भी है ना कि फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में उनको सीट मिल गई है कॉलेज में, लेकिन अब वो अपग्रेड कर दिए हैं, तब फिर दोबारा डिसाइड कर रहे हैं क्या यही कॉलेज मेरे लिए सही है क्या। मान लो अगर वही कॉलेज चाहिए तो कॉलेज चूज करते समय आप वही कॉलेज फिर दोबारा फर्स्ट पे, फर्स्ट प्रायोरिटी पे आप वही कॉलेज रख दीजिए या फिर एक ही कॉलेज चूज करिए, तो वो चीज़ आपको वही कॉलेज फिर मिल जाएगी। और अगर अपग्रेड करना है तो अपग्रेड आप फर्स्ट जो आपको कॉलेज चाहिए उसको आप ऊपर रख सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप रख देंगे। और थर्ड ऑप्शन तो आपको पता ही है, डिक्लाइन करना था, जिसको स्टूडेंट को सेकंड राउंड काउंसलिंग में अगर कोई सीट मिली हुई होगी या प्राइवेट या गवर्नमेंट, लेकिन उसमें उनको एडमिशन ही नहीं लेना था, तो थर्ड ऑप्शन डिक्लाइन किए थे, तो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर ही सकते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि सेकंड राउंड काउंसलिंग अगर आप पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं तो आपको क्या क्या चीज़ें क्राइटेरिया फॉलो करनी पड़ेंगी।
तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगी? Following candidate will have eligible to participate in round second of counselling. अगर फॉलोइंग कौन से कैंडिडेट को eligible participate first second round counselling में पार्टिसिपेट अगर कर रहे हैं तो वो स्टूडेंट होंगे all candidate who have not participate in round first. अगर ऐसे स्टूडेंट SECOND ROUND COUNSELLING में पार्टिसिपेट कर सकते हैं जो स्टूडेंट फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं किए थे, तो वो तो कर ही सकते हैं सेकंड राउंड के लिए। और ऐसे स्टूडेंट जो all candidate who है पार्टिसिपेट राउंड फर्स्ट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किए थे, not been allotted any seat, और कोई भी सीट उनको नहीं मिली है, तो second round participate second round counselling में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। अब कर पाएंगे तो रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, पाँच हज़ार रुपये देनी पड़ेंगी। अभी सब चीज़ें आगे क्लियर हो जाएंगी। All candidate who have been allotted a allotted a seat in college ये हैव सेलेक्टेड ऑप्शन सेकेंड, जो सेकेंड ऑप्शन चूज किए हैं तो वो तो पार्टिसिपेट वो भी कर सकते हैं, तो उनको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, सभी को रजिस्ट्रेशन करवाना है। अभी नीचे सब चीज़ें लिखी गई हैं, इसमें आप प्रॉस्पेक्टस आप खुद भी पढ़ सकते हैं। All candidate who have been allotted a a seat in college and have selected option third, अगर आप डिक्लाइन चूज किए होंगे तब भी आप सेकेंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। Following candidate will not been eligible to participate second round counselling में कौन से स्टूडेंट पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, तो जो स्टूडेंट फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में फ्रीज किए थे, कॉलेज को सिलेक्ट कर लिए थे और कॉलेज में एडमिशन भी ले लिए, मतलब फर्स्ट ऑप्शन चूज किए थे फ्रीज वाला, तो वो आप आप सेकेंड राउंड काउंसलिंग में नहीं पार्टिसिपेट कर सकते और कोई आवश्यकता भी नहीं है क्योंकि आप फ्रीज भी कर दिए थे और आप अपने मनचाहा को कॉलेज मिला होगा तभी आप फ्रीज किए होंगे, तो फ्रीज करना सही है, तो इसमें झमेला है सेकंड राउंड काउंसलिंग में, मॉपअप राउंड में। चलिए नेक्स्ट में देखते हैं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आप कंप्लीट करेंगे। रजिस्ट्रेशन वही प्रोसेस सब रहेगा, जैसे देख लीजिए ये सब रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है, पाँच सौ रुपये रजिस्ट्रेशन लगेंगे, सब चीज़ें ये सब चीज़ें दी गई हैं। जो न्यू स्टूडेंट आएंगे सब ये सब चीज़ें आप करेंगे। जैसे देखिए यहाँ पे लिखा गया है the candidate will have to deposit five hundred as a counselling registration, जो फीस नॉन रिफंडेबल होती है, ऑनलाइन आपके जमा होंगे। Except candidate who have register for first round have not any allotted any seat. अगर आप मान लीजिए आप सेकंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन पाँच सौ रुपये सभी स्टूडेंट को करना ही पड़ेगा जो स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, लेकिन उन सभी स्टूडेंट को नहीं करना पड़ेगा, पाँच सौ रुपये नहीं देने पड़ेंगे जिस स्टूडेंट ने फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया था लेकिन कोई सीट नहीं मिली थी। तो ये सब चीज़ें हो गया। ये देखिए candidate is required to deposit security fees, आपको जो फाइव थाउजेंड पाँच हज़ार रुपये जो जमा करना है तो वो भी तो सभी स्टूडेंट को जमा करना है ना, लेकिन ऐसे स्टूडेंट को नहीं जमा करना है पाँच हज़ार। कौन से स्टूडेंट को, नीचे देखिए लिखा गया है accepted and complete the admission process का एक्सेप्ट किए थे और फर्स्ट राउंड में एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट कर लिए हैं, मतलब अगर आप अपग्रेड किए हैं तो आपको पाँच हज़ार रुपये नहीं देने पड़ेंगे। The candidate who have decline, और जो स्टूडेंट फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में Who have decline कर दिए हैं और सेकेंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, तो डिक्लाइन वाले भी स्टूडेंट कर सकते हैं। और ऐसे भी स्टूडेंट जो हैं पाँच हज़ार रुपये नहीं देने पड़ेंगे। Candidate who have registered for first round and not been allotted any seat in college, और अगर आप फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट किए थे तो पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये तो आप जमा ही किए होंगे, तो सेकेंड राउंड काउंसलिंग में आपको नहीं देना पड़ेगा अगर आपको कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, किसी भी कॉलेज में कोई भी सीट। नेक्स्ट देखिए, आफ्टर द सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन आप करा लेंगे, ये सब चीज़ें आप कंप्लीट करेंगे तो ये सब चीज़ें आपको समझ में आ गई। और सेकेंड राउंड काउंसलिंग में देखिए, सेकेंड राउंड काउंसलिंग में आपको दो ही ऑप्शन आपको मिलेगा, एक आपको एक्सेप्ट करने का और आपको एक डिक्लाइन करने का, और अपग्रेड का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो आप ध्यानपूर्वक आप अच्छे से अपनी चॉइस फिलिंग करें और एक्सेप्ट करें, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा जो स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे चीज़ें लिखी गई हैं कि आपको चालीस हज़ार रुपये, काफ़ी स्टूडेंट ये भी पूछ रहे हैं कि चालीस हज़ार रुपये वापस होंगे कि नहीं, एडमिशन ले लिए हैं, मुझे वहाँ पढ़ना नहीं है, तो भाई चालीस हज़ार रुपये वापस नहीं होंगे अगर आप कॉलेज को लेफ्ट करते हैं। सब चीज़ें लिखी गई हैं, चीज़ लिखी गई है। Candidate who have already deposit, जो स्टूडेंट चालीस हज़ार रुपये जमा कर दिए हैं फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में और वो सेलेक्ट कर लिए हैं और टू पार्टिसिपेट कर लिए हैं, सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो चालीस हज़ार रुपये नहीं जमा करना भाई। अगर आपका अपग्रेड हो गया या नहीं होगा तो चालीस हज़ार रुपये आपको फ़ी नहीं जमा करने हैं। और अगर आपका अपग्रेड अपग्रेड हो जाता है और तो चालीस हज़ार जो आपको कॉलेज में जमा किए हैं, मान लीजिए न्यू कॉलेज आपको अलॉट हो गया, तो वो चालीस हज़ार रुपये अभी आपको कॉलेज में चालीस हज़ार रुपये नहीं भेजे गए होंगे अटल बिहारी के थ्रू, जिसमें आपका एडमिशन हुआ होगा, आप सिर्फ फीस रेसिपिएंट वहाँ लगा है। चालीस हज़ार रुपये फिर न्यू जो आपका कॉलेज मिलेगा उसमें चालीस हज़ार रुपये फिर दोबारा सेंड कर दिए जाएंगे। ये अटल बिहारी वाजपेयी की जिम्मेदारी है, आपकी नहीं। तो अपग्रेड होगा तो आप उसमें जाकर एडमिशन सिर्फ आपको लेना रहेगा, ये चीज़ आपके पास कंप्लीटेड हो जाएगी। और चीज़ें यही सब चीज़ें इसमें दी गई हैं। और देखिए काफ़ी स्टूडेंट ये पूछ रहे हैं कि कितनी सीट लगभग खाली रहेगी, तो सीट मैट्रिक्स आने दीजिए, सीट मैट्रिक्स आने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। ये समझिए नौ या दस तारीख को आपको सीट मैट्रिक्स आ जाएगा, आठ को भी आ सकता है क्योंकि ऑनलाइन सब प्रोसेस चल ही रहे थे। पाँच तारीख को एडमिशन कंप्लीट हो गया तो सभी कॉलेज वाले अपना छः या सात तारीख को अपना रिपोर्ट भेज दिए होंगे कि मेरे कॉलेज में कितनी सीटें किस कैटेगरी में खाली हैं। तो ज़्यादा समय नहीं लगना चाहिए, लेकिन दस तारीख के पहले तो आपका आ ही जाएगा, दस को भी आ सकता है। स्टूडेंट ये भी पूछ रहे हैं कि क्या सर मैं मॉपअप राउंड में डायरेक्ट काउंसलिंग करा सकता हूं कि नहीं, तो मॉपअप राउंड में आप डायरेक्ट काउंसलिंग करा सकते हैं अगर आपको all candidate who have not participate in any previous, अगर आप फर्स्ट और सेकंड राउंड में आप पार्टिसिपेट नहीं किए हैं तो आप मॉपअप राउंड डायरेक्ट करा सकते हैं। और ऐसे भी कैंडिडेट जो candidate who have participated round first और second have not been allotted any college, अगर किसी भी कॉलेज में आपको सीट नहीं मिली है तब भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और मान लीजिए आपको सीट मिल गई है, आपको कॉलेज भी मिल गया है, सब कुछ मिल गया है, एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट है, तब भी आप मॉपअप राउंड करा सकते हैं। लेकिन देखिए यहाँ पे चीज़ें लिखी गई हैं, all candidate who have completed the admission process round first और सेकंड में जो स्टूडेंट के ऑल कैंडिडेट कंप्लीट कर लिए हैं admission process can also participate in, वह भी स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर सकते हैं मॉपअप राउंड में, but they have to resign from their allotted seat. जो आपको सीट मिली है उसको पहले आप रिजाइन करना पड़ेगा बिफोर रजिस्ट्रेशन, मतलब 10 तारीख जो मॉपअप राउंड का डेट आएगा उस डेट के पहले आपको रजिस्ट्रेशन से पहले आपको उस कॉलेज में जाके रिजाइन करना पड़ेगा, सीट को छोड़ना पड़ेगा। They will, they will not have any claim on the previously allotted seat, और जो आपको सीट मिली रहेगी उस पर आप दोबारा कोई क्लेम नहीं कर सकते। The allotted seat and security fees, और आपका देखिए आपका अगर आप सेकेंड डायरेक्ट मॉपअप राउंड में जाते हैं, अगर आपको एडमिशन मिल गया है तो आपको पाँच हज़ार रुपये और आपका सीट जो अलॉट हुई होगी दोनों चली जाएगी। तो भाई इसमें रिस्क है, अगर आपको सीट मिल गई है आप डायरेक्ट मॉपअप राउंड में जा रहे हैं तो आपके पाँच हज़ार चालीस हज़ार तो नहीं जाएंगे, चालीस हज़ार सेफ रहेगा, लेकिन पाँच हज़ार और पाँच सौ रुपये रजिस्ट्रेशन का पचपन सौ रुपये वो जाएंगे और आपका सीट तो जाएगी ही, सीट आपका ये दोनों जब्त कर ली जाएगी। तो रिस्क है, ऐसा मत करना जिसको सीट मिल गई है। अगर गवर्नमेंट कॉलेज की सीट मिली है तो आप कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज होगा, लेकिन ये रिस्क मत लीजिएगा। तो गवर्नमेंट कॉलेज तो गवर्नमेंट कॉलेज ही है, प्राइवेट है तो आप रिस्क ले सकते हैं प्राइवेट कॉलेज है, और अगर आपके पास पैसे भी हैं तो। ये सब चीज़ें पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई है। सीट मैट्रिक्स आने दीजिए और चीज़ें आपको क्लियर कराएंगे। लेकिन स्टूडेंट ऐसे भी हैं ना जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में सीट मिली थी और वो पाँच सौ रुपये रजिस्ट्रेशन भी कराए थे और पाँच हज़ार रुपये वो सिक्योरिटी फीस भी जमा किए थे, उनको प्राइवेट कॉलेज मिला भी था। और ऐसे स्टूडेंट प्राइवेट जो कॉलेज जिस स्टूडेंट को मिला है, ऐसे काफ़ी स्टूडेंट ने किया है कि वो फर्स्ट राउंड में कॉलेज भी मिले थे लेकिन वो एडमिशन ही नहीं लिए, आगे कोई जो तीन ऑप्शन चुनने थे फर्स्ट और सेकंड थर्ड वो कुछ किए ही नहीं थे, उसके आगे कुछ भी नहीं किए। तो उनका अब वो पूछ रहे हैं क्या पाँच हज़ार मेरे वापस होंगे भाई? तो अगर आप कुछ कोई एक्शन लिए ही नहीं, आगे कोई प्रोसेस किए नहीं, चालीस हज़ार रुपये नहीं पेमेंट किए, आप काउंसलिंग ही नहीं कराए, तो आप तो सिर्फ काउंसलिंग करा दिए थे, आप उसके आगे कुछ किए ही नहीं। तो अब देखिए अगर आपको कोई चीज़ आगे प्रोसीज नहीं किए हैं तो आपको मुश्किल है पाँच हज़ार रुपये मिलना, लेकिन जब लिंक जनरेट होगी तो आप एक बार ट्राई कर सकते हैं पैसे वापस के लिए। लेकिन आप सेकंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं कि नहीं, अब ये भी स्टूडेंट क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि मैंने कोई एक्शन ही नहीं लिया, क्या सेकंड राउंड में काउंसलिंग पार्टिसिपेट कर सकते हैं कि नहीं। तो देखिए सेकंड राउंड काउंसलिंग में कहीं कुछ ऐसा लिखा नहीं है कि अगर आप कोई एक्शन नहीं लेते हैं तो आप सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मॉपअप राउंड में कहीं नहीं लिखा है, आप ट्राई कर सकते हैं जब ये चीज़ें आएंगी। तो अगर आपको प्राइवेट कॉलेज लेना है तो आप डायरेक्ट जिस भी प्राइवेट कॉलेज में लेना है वहाँ आप डायरेक्ट जाके संपर्क कर सकते हैं और बात कर सकते हैं पर्सनली। तो ये चीज़ें आप जाके कर सकते हैं।